उत्तर प्रदेश के मुजफर नगर में शुपरवार को एक घर से मगरमच के दरजन भर अंडे मिलने से संसनी फैल गई इन में से तकरीबन पांच अंडों से देखते ही देखते मगरमच के बच्चे भी बाहर आ गए जिनहें ग्रामीनों ने एक प्लास्टिक की टोकरी में सुरक्षत रख लिया जिसका वीडियो अब सोशल मीडिया पर जम कर वाइरल हो रहा है बताया जा रहा है कि ये मामला पूरकाजी नगर पंचायत के खादर इलाके के भदोला गाउं का है जहां अरुण त्यागी नाम के एक ग्रामीन की घर से मगरमच के तक्रीबन एक दरजन अंडे मिले घर में मगरमच के अंडे होने की खबर गाउं में आग की तरह पहल गई जिसे देखने के लिए गाउंवाले भी जमा हो गए वही अंडे मिलने से ग्रामीडों में दहशत फैल गई इसके कुछी दिर बाद इन अंडों से पांच मगरमच की बच्चे बाहर निकल आए जबकि बाकी की बच्चे अंडे टूब गए मैं आपके चैनल केमाद्यम से प्रसासम को एक अपील करना चाहता हूँ कि आज हमारे बदोला फारम गाओं में ग्राम पंचैत बदोला में एक मगरमच के काफी अंडे वै बच्चे अंडों में से कुछ बच्चे भी निकले हुए गाओं में मिले हैं एक हमारे बदोला में किसान है अरुम द्यागी जी उनके मकान में यह अंडे वै बच्चे मिले हैं आज से दो साल पुरव एक बहुत बड़ा मगरमच यहां मिला था तो हमने फोरेश्ट विबाग को यह सूचना दी थी तो वह हमने पकड़ कर फोरेश्ट वालों को दे दि पर अब फिर छोटे छोटे बच्चे वै अंडे बहुत ज्यादा मिले हैं तो हम परशासन से यह अपील करना चाते हैं अब आपके चैनल के माद्यम से कि उनका कोई इलाज देखा जाए हमारा बाड़ करस्ट एरिया है बाड़ आती है तो अभी बाड़ आने से पहले ही यह काम हो रहे हैं तो फिर आगे हमें यह डर है कि और भी ऐसे जीव जनतुना है वहीं इस पूरी घटना का वीडियो किसी ग्रामई ने अपने मुबाईल में क्याद कर सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया साथ ही घटना की सूचना वन विभाग को दी गई जिसके बाद वन साल पहले भी यहां से एक विशालकाय मगरमच निकला था जिसे उस समय वन विभाग की टीम ने यहां से पकड़ कर कहीं दूर छोड़ दिया था आला कि आज अज अचानक इतने अंडों के निकलने से इस समय इलाके में देह्शत का माहाल है वहीं यहां के लोगों ने हाल प हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नए वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाए अगर आप यह वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ध निवाद